इस video में आज हम जानेंगे ये जो डबल डोर का फ्रिज देख रहे हो, डबल डोर मतलब ये साइड बाय साइड का फ्रिज है, मतलब LG का ये साइड बाय साइड का साढ़े पाँच सौ लीटर का ये फ्रिज है। ये अलग अलग कैपेसिटी का भी आता है, पाँच सौ पचहत्तर का आता है, पाँच सौ पैंसठ का आता है, छः सौ का भी आता है। ये साढ़े पाँच सौ लीटर का फ्रिज है। तो इस पर प्रॉब्लम क्या है, देख जैसे देख पा रहे हो इस पर मशीन तो चल रहा है लेकिन उस पर कूलिंग भी हो रहा है, लेकिन उतना ज़्यादा कूलिंग नहीं हो रहा है, मतलब आइस नहीं जम रहा है। तो क्या प्रॉब्लम है और इसको कैसे दूर करेंगे वो इस video में आज हम डिटेल्स में जानेंगे। आप लोग शुरू से लेके आखिरी तक ध्यान से देखना इस, क्योंकि इस पर इस पर क्या प्रॉब्लम है और कैसे दूर किया हूँ ये प्रॉब्लम, ये हर चीज़ दिखाया हूँ। तो सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, तो अब अंदर से आप तो ऐसे ही टेम्परेचर मीटर रख के उसको चेक कर सकते हैं। इसको इंटरनल चेक करने के लिए मतलब प्रॉब्लम क्या है देखने के लिए पीछे का जो पोर्शन है, ऐसे देख पा रहे हो पीछे का ये जो कवर है इसको खोलना पड़ेगा। तो इसको खोल देंगे तो यहाँ पे कंप्रेसर, कंडेंसर और कंडेंसर को ठंडा करने के लिए उसका फ़ैन भी लगा हुआ है। तो ये सब चीज़ देखेंगे, देख पाएंगे। तो यहाँ पे बाहर भी कंडेंसर है और बॉडी के साथ भी थोड़ा पाइपलाइन है। तो यहाँ पे पहले काम हुआ था तो चार्जिंग लाइन लगा हुआ है इसके लिए, तो हम लोग गैस भी चेक कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम लोग गैस चार्जिंग लाइन गेज के साथ लगा देंगे और फिर भी नहीं होता, जैसे कोई भी जगह पे ऐसे होता है कूलिंग नहीं हो रहा है तो पता कैसे चलेगा। जैसे यहाँ पे तो गेज लगा के पता चल जाएगा कि गैस है ही नहीं है, कि उस पर चोक्ड है कि नहीं या कुछ प्रॉब्लम है कि नहीं। लेकिन उस पर जैसे गैस जैसे भी देखो ये चालू हो गया, लेकिन इस पर एक सौ चौंतीस का गैस है, लेकिन इसका बैक प्रेशर जो दिखा रहा है जीरो पे है। पहले बैक प्रेशर दिखा रहा था मतलब पचास के आसपास ही, ये डाउन होके आया जीरो पे आ गया है। ये थोड़ी देर चलने देते हैं। तो जैसे चार्जिंग लाइन लगाने का जगह नहीं है तो उस हालत पे कंपनी से पिंच करा हुआ है, तो उस हालत पे हम लोग सबसे पहले चेक करेंगे कंडेंसर हीट हो रहा है कि नहीं सही तरह से मतलब। उसके बाद उसका जो स्टेनर है या फिल्टर है वो भी हल्का सा आप महसूस कर पाएंगे, थोड़ा बहुत हीट होगा और कैपिलरी भी हल्का सा हीट होगा, मतलब हाथ की ऊपर से उल्टी साइड पे रखेंगे, टच करेंगे तो आपको महसूस होगा। इस तरह आप पता लगा सकते हैं। आप कंप्रेसर को पंपिंग डाउन होगा तो भी ऐसा होता है कि कंडेंसर हीट नहीं होता है, स्टेनर ठंडा नहीं होता है, गर्म नहीं होता है उस तरह। तो यहाँ पे हम लोग देख पा रहे हैं इस पर वैक्यूम पे आ गया है, मतलब सिस्टम में चोक हो सकता है, आपका कंप्रेसर में पंप डाउन हो सकता है, लेकिन हम लोग इसको गैस निकल के हम लोग जब इसका कैपिलरी या स्टेनर के वहाँ पे काटेंगे तो पता चल जाएगा कि कहाँ पे चोक्ड होगा। तो ये पता करने के लिए गैस मतलब सिस्टम में ही बंद कर दिया हूँ। अभी जैसे यहाँ पे देखिए गैस निकाल दिया हूँ, लेकिन पूरा गैस नहीं आ रहा है।
मतलब अब जब चार्जिंग लाइन का पाइप तोड़ देंगे तो वहाँ से पूरा गैस निकल जाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे चार्जिंग लाइन लगा हुआ है तो वाल्व खोल देता हूँ तो गैस नहीं निकलता है, मतलब कोई जगह चोक्ड है। अब कहाँ चोक्ड है, हम लोग यहाँ पे स्ट्रेनर के पास काटेंगे, मतलब कैपिलरी साइड, तो पता चल जाएगा। एक तो स्ट्रेनर के पास से अंदर से निकलेगा, दूसरा कैपिलरी से निकलेगा गैस, दो जगह है। तो कौन सा साइड से गैस निकल रहा है उसको ढूंढना पड़ेगा। तो जो साइड से गैस निकल रहा है मतलब वो लाइन क्लियर है, जहाँ से नहीं निकलेगा वो लाइन चोक्ड है। तो यहाँ पे स्ट्रेनर के पास कैपिलरी हम लोग काटेंगे तो स्ट्रेनर के अंदर से गैस बाहर आ रहा है तो मतलब वो लाइन स्ट्रेनर क्लियर है, और कैपिलरी से बाहर आ रहा है मतलब दोनों क्लियर है। अब जिस पे नहीं आएगा वो जाम होगा। तो इसको तोड़ते हैं, गैस हालत में इसे चेक करना पड़ेगा। जैसे अभी देखिए स्ट्रेनर के द्वारा से गैस निकल रहा है, मतलब वो लाइन क्लियर है, स्ट्रेनर चोक नहीं है। अब देखिए कैपिलरी की तरफ गैस बिल्कुल नहीं है, क्योंकि सिस्टम के अंदर गैस ये दोनों तरफ से लिक्विड आना चाहिए या देखिए वो साइड पिंच कर दिया हूँ, अभी ये साइड देखो बिल्कुल गैस नहीं है। इसका मतलब आपका कैपिलरी जो है वो जाम हो गया है। अब जाम कैसे होता है, ये स्ट्रेनर के पास तो गैस जा रहा है, अंदर कभी कभी क्या होता है, अंदर जहाँ से कूलिंग कॉयल पे एंट्री हुआ है जॉइंट के पास, वहाँ से भी चोक होता है। तो उसके लिए आपको कैपिलरी चेंज करना पड़ेगा, नहीं तो इसको सही तरह से फ्लैश करना पड़ेगा। तो इस वीडियो में आज हम वो भी देखेंगे किस तरह आप अलग अलग फ्लैश कर सकते हैं, मतलब कंडेंसर का भी फ्लैश कर सकते हैं और कूलिंग कॉयल को भी अलग से फ्लैश कर सकते हैं। मतलब LG का कंपनी के लिए बोल रहा हूँ ये नहीं है, कोई भी कंपनी का सेम तरीका है। ये हम लोग दिखा रहे हैं कि साइड बाय साइड का LG का जो फ्रिज है उस पर काम कर रहे हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, ये अंदर वाला जो गैस है, मतलब इसका सिस्टम में जो गैस है उसको पूरा निकाल देंगे, लेकिन ये काम जो है खुला में करेंगे, मतलब खुला जगह पे करेंगे, क्योंकि गैस वातावरण के साथ मतलब मिक्स हो जाना चाहिए। मतलब जहाँ पे काम करेंगे वहाँ पे बाद में आप आग, मतलब आग का काम करेंगे, वेल्डिंग करेंगे तो कुछ दिक्कत नहीं होना चाहिए, मतलब खुला जगह पे गैस चार्ज या ऐसे काम करना चाहिए। तो हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे सक्शन लाइन और कैपिलरी खोल दिया हूँ, जैसे अभी देख पा रहे हो ये दोनों कूलिंग कॉयल के सिस्टम है। मतलब डिस्चार्ज सक्शन लाइन से गैस खींचता है, पूरा कूलिंग कॉयल होके कैपिलरी होके यहाँ तक आता है, ये एक लाइन है। दूसरा एक है, यहाँ पे कंप्रेसर के साथ डिस्चार्ज लाइन लगा हुआ है और पूरा सिस्टम घूम के यहाँ पे आके ख़त्म होता है, एक दूसरा लाइन है। मतलब कंडेंसर साइड और कूलिंग कॉयल साइड अलग कर दिया हूँ। अब हम लोग यहाँ पे सक्शन लाइन पे एक एनआरबी वाल्व सोल्डरिंग करेंगे, क्योंकि यहाँ से प्रेशर देंगे और कैपिलरी के दूसरे पास से ये निकालेंगे और फिर इसको हो जाएगा, मतलब फ्लश हो जाएगा। फिर इसको उल्टा करके मतलब इसको खोल के फिर कैपिलरी पे लगाएंगे एनआरबी वाल्व को। तो हम लोग लिक्विड के हिसाब से मतलब लिक्विड का पेट्रोल भी डाल सकते हैं और थिनर भी डाल सकते हैं या दूसरा कुछ क्लीन करने के लिए डाल सकते हैं। लेकिन हम लोग यहाँ पे सी टी सी जो लिक्विड है वो यूज़ किया हूँ। तो यहाँ पे सिरिंज की माध्यम से मतलब जो इंजेक्शन का सिरिंज है वो बड़ा साइज का कोई भी चीज़ ले सकते हो। तो वहाँ पे 20 एम एल का लिक्विड लेके आप चार्जिंग लाइन के माध्यम से उसको अंदर से पुश करना पड़ेगा। पुश हो जाने के बाद आप कंप्रेसर से प्रेशर दे सकते हो या दूसरा कोई कंप्रेसर से भी दे सकते हैं। तो जैसे देख पा रहे हैं, मतलब पहले देखा दिखाया हूँ कि कैपिलरी से जब प्रेशर दिया हूँ तो सक्शन लाइन से निकल रहा है लिक्विड, मतलब अंदर जो ऑयल है या कुछ भी है वो सक्शन लाइन से निकल गया है। इस तरह कूलिंग कॉइल को आप फ्लश कर सकते हैं दोनों तरफ से, मतलब कैपिलरी की तरफ से एक बार प्रेशर देंगे, सक्शन लाइन से निकालेंगे और सक्शन लाइन से एक बार देंगे तो कैपिलरी से निकालेंगे। इस तरह करेंगे दो तीन बार तो आपका जो सिस्टम है वो क्लियर हो जाएगा, अब कूलिंग में दिक्कत नहीं आएगा। तो ऐसे सिस्टम कंप्लीट हो जाने के बाद जैसे हमें स्ट्रेनर ऐसे लगा देंगे, लगाने के बाद हम लोग मशीन को एक बार चालू करके देख लेंगे कि ये पूरा सिस्टम घूम के जो प्रेशर है वो सक्शन लाइन से आ रहा है कि नहीं। जैसे यहाँ पे देखो मशीन चालू किया हूँ, फैन भी घूम रहा है और सक्शन लाइन से प्रेशर भी निकल रहा है। मतलब आपका जो सिस्टम है पूरा कंप्रेसर डिस्चार्ज लाइन होके कंडेंसर होके पूरा सिस्टम एकदम कंप्लीट काम कर रहा है, मतलब सही से काम कर रहा है। अभी हम लोगों का काम हो गया है, सक्शन लाइन और लिंक करने के बाद काम हो गया है कि ये वैक्यूम करने का काम है। ये वैक्यूम का जो सिस्टम है, आप स्टेनर के वहाँ पे डबल टू वे जो होता है वो स्टेनर लगा के भी वैक्यूम कर सकते हैं और सक्शन लाइन जहाँ पे कंप्रेसर करने का जो कंप्रेसर के साथ लगा होता है उसको लगा के भी वैक्यूम कर सकते हैं। दोनों तरह से भी वैक्यूम होता है, लेकिन ये थोड़ा लॉन्ग टाइम करना पड़ेगा क्योंकि कोई भी जब सिस्टम जो चोक्ड होता है कैपिलरी चेंज कर देंगे तो वो अलग बात है, लेकिन जितने भी क्लियर करेंगे थोड़ा बहुत तो माइनर उस पर कचरा या जो भी बोलोगे वो तो रह ही जाता है। तो उस हिसाब से इसको लॉन्ग टाइम वैक्यूम करने से सबसे अच्छा रहेगा। तो उस हिसाब से हम लोग इसको वैक्यूम करेंगे लॉन्ग टाइम। जैसे वैक्यूम ही हो गया है, अभी थोड़ा देर गैस दे दिया हूँ, थोड़ा सा मतलब गैस दे के इसको चालू करेंगे। चालू करके इसका कंडेंसर हीट, स्ट्रेनर का हीट और बाकी जो चीज़ जैसे पहले बताया हूँ, कंडेंसर सही तरह से हीट होना चाहिए, हर पाइप जितना भी रो है, उसके बाद बॉडी जहाँ तक पाइप गया है वहाँ तक भी हीट होना चाहिए। दरवाज़ा दरवाज़ा के साथ साथ थोड़ा बहुत होता है और अंदर कूलिंग भी सही तरह से निकल रहा है कि नहीं वो भी देखेंगे। तो थोड़ा देर चलने के बाद हम लोग देखा है, यहाँ पे देखा आइस जमना शुरू हो गया है। मतलब इस तरह कुछ प्रॉब्लम आएगा तो कैपिलरी चेंज करने का संभावना होगा तो चेंज करके ये काम कर सकते हैं।